तो फ्रेंड्स, देखा आपने शलगम खाने के फ़ायदे। इसमें vitamin C, vitamin E, fibre और पोटेशियम जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। शलगम सर्दियों के मौसम में मिलने वाली एक मौसमी सब्जी है। शलगम को सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है, तो क्यों ना इस हेल्दी और टेस्टी सब्जी को बनाकर खाया जाए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं खुशी और मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। शलगम की सब्जी बनाने के लिए 500 ग्राम शलगम ली है मैंने। शलगम को धो लिया। सबसे पहले शलगम को हम छील लेते हैं। जो रेड वाली स्किन है इसको निकाल लेना है और जो ऊपर डंठल वाला भाग है इसको भी काट कर निकाल दें। सारी शलगम को ऐसे ही छील लेना है। शलगम को मैंने छील लिया, उसके बाद फिर से धोया। अब शलगम को हम काट लेंगे। तो ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में शलगम को काट लें। देखिए सारे शलगम को मैंने काट लिया है छोटे-छोटे पीसेस में। अब चलते हैं गैस की तरफ इनको फ्राई करने के लिए। गैस पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई गर्म हो गई। कढ़ाई में हम सरसों का तेल गरम करेंगे। तेल मैंने थोड़ा ज़्यादा ही डाला है क्योंकि शलगम को फ्राई करना है और ये सब्ज़ी सरसों के तेल में ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तेल अच्छे से गर्म हो गया। अब कटी हुई शलगम डालकर इनको पाँच छः मिनट तक फ्राई कर लेंगे। कंटिन्यू चलाते रहें। गैस की फ्लेम को मीडियम कर लें। शलगम का हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा और ये थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो जाएगी। ये देखिए शलगम को मैंने फ्राई कर लिया है। इनका हल्का सा कलर चेंज हो गया और शलगम थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो गई है। अब शलगम को हम निकाल लेंगे। तो कड़छी को थोड़ी देर ऐसे रखें कढ़ाई के ऊपर, जो एक्स्ट्रा तेल होगा वो कढ़ाई में ही चला जाएगा। सारी शलगम को मैंने निकाल लिया है। अब आपको तेल ज़्यादा लगे तो तेल इसमें से निकाल लें, क्योंकि इसी कढ़ाई में हम सब्जी छोंकेंगे। मेरे को तेल ज़्यादा लग रहा है तो थोड़ा सा तेल इसमें से मैं निकाल लेती हूँ। तेल अच्छे से गर्म है। आधा छोटा चम्मच जीरा डालें, थोड़ी सी हींग डाल लें। जीरा भून गया। अब दो बारीक कटी हुई प्याज और हरी मिर्च डाल लेंगे। दो प्याज ली थी मैंने, दो हरी मिर्च, इनको बारीक काट लिया है। प्याज को हल्का सा सॉफ्ट होने तक, हल्का सा सुनहरी होने तक भून लेना है। प्याज हल्की सी सुनहरी हो गई है। अब एक चम्मच लहसुन अदरक पेस्ट डालकर इनको अच्छे से भून लेंगे। ये मैंने नौ दस कली लहसुन की ली थी, आधा इंच अदरक का टुकड़ा और सात आठ काली मिर्च लेकर इनको कूट लिया। लहसुन अदरक आप कूटें तो उसी के साथ काली मिर्च डालकर कूट लें, इससे टेस्ट अच्छा आता है। देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई है। अब हम इसमें पिसे हुए टमाटर डालेंगे। तो ये मैंने तीन टमाटर लिए थे, टमाटर को मैंने पीस लिया। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को तीन चार मिनट तक पकाएंगे। जो टमाटर का एक्स्ट्रा मॉइस्चर है सारा ख़त्म हो जाएगा, ऊपर तेल भी आ जाएगा। तो अभी ढक देते हैं।
देखिए टमाटर हमारे अच्छे से पक गए हैं। जो टमाटर का एक्स्ट्रा मॉइस्चर था सारा ख़त्म हो गया, ऊपर तेल भी आ गया है। अब हम मसाले डालेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालें, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, ये कम तीखी है। आधा छोटा चम्मच नमक डालें। लाल मिर्च पाउडर और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लें। मसालों को एक मिनट तक भून लेना है। अब थोड़ा सा पानी डालेंगे और मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। इनमें से अच्छी खुशबू आने लगेगी और ऊपर अच्छे से तेल आ जाएगा, तो कंटिन्यू चलाते हुए मसालों को भून लेना है। मसाले अच्छे से भून गए हैं, देखिए ऊपर तेल भी आ गया है। अब एक कटोरी मटर डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लें और मटर को हम मसालों के साथ हल्का सा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। ढक देते हैं। देखिए मटर हमारे हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। एक मटर लेकर चेक कर लें। अब ग्रेवी के लिए हम पानी डालेंगे, तो पानी को मैंने उबाल कर लिया है। डेढ़ गिलास के लगभग मैंने पानी डाला है। ग्रेवी में हम पानी को गर्म करके डालते हैं तो ग्रेवी का कलर अच्छा आता है। जब आप ग्रेवी वाली सब्जी बनाएं तो उसमें पानी गर्म करके ही डालें। अब हम इसमें फ्राई की हुई शलगम डाल लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लें। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देना है और सब्जी को हम छः सात मिनट तक पकाएंगे, लेकिन बीच-बीच में चलाते ज़रूर रहें। आप ढक दें। ये देखिए सब्जी को लगभग मैंने छः सात मिनट तक पका लिया है और सब्जी हमारी अच्छे से पक गई। बीच-बीच में मैंने सब्जी को चला दिया था ताकि सब्जी कढ़ाई की तली में लगे ना। बारीक कटा हरा धनिया डाल लेंगे। आप चाहें तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं। शलगम या मटर को लेकर चेक कर लें, ये अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और हमारी ये shalgam ki sabji बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनी है और कितना अच्छा कलर आया है। देखिए शलगम मटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, सब्जी हमारी तैयार है। तो फ्रेंड्स आसान सी सब्जी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है और शलगम सर्दी के दिनों में ही आती है, तो इसकी सब्जी बनाकर ज़रूर खाएं और खिलाएं। आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। Thank you so much.